दोस्तों, अगर जिस महिला के तीन अंग बड़े होते हैं तो वहां पर बर्बादी निश्चित तौर पर आती है, यहां तक कि महाभारत तक छिड़ जाती है। पुरानी मान्यताओं के अनुसार ऐसी महिला सैकड़ों गांवों को बर्बाद कर सकती है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम महिलाओं के जिन तीन अंगों के बारे में बात करने वाली है उसके बारे में आप भी जानकर चौंक जाएंगे। पुरानी मान्यताओं के अनुसार अगर जिस घर में या आपके आस पड़ोस में इस तरह की महिलाएं दिखाई देती हैं तो आपको तुरंत समझ लेना चाहिए कि आपके साथ कुछ भी हो सकता है। मिली जानकारी के अनुसार महिलाओं के ये तीन अंग बड़े होने से चिंता का विषय माना जाता है। आपको बता दें, सामुद्रिक शास्त्र में महिलाओं का रंग और उनकी बनावट के बारे में संपूर्ण जानकारी भी मिलती है। ऐसे में उनका स्वभाव और चरित्र देखकर उस महिला का व्यक्तित्व और स्वभाव का पता लगाया जा सकता है। ऐसे में हम यह जानते हैं कि महिलाओं में वो तीन अंग सबसे बड़े कौन से हैं जिसके कारण महाभारत तक हो जाती है, हो जाते हैं सैकड़ों गांव बर्बाद। तो चलिए जानते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे महिलाओं के उन्हीं अंगों के बारे में। नंबर एक, महिलाओं में बड़े बड़े स्तन। अगर जिस महिला के बड़े स्तन होते हैं तो यह भी शुभ लक्षण नहीं होता। पुरानी मान्यताओं के अनुसार ऐसी महिला भले ही मन से पवित्र हो, लेकिन दूसरों की नजरों में इन्हें लोग गलत नजरिए से देखते हैं। कई पुरुष तो ऐसी महिलाओं को वासना की दृष्टि से देखते हैं जो कि अच्छा नहीं होता। अगर हम डॉक्टर्स की मानें तो महिलाओं के बड़े बड़े स्तन होना किसी बड़ी बीमारी होने की शिकायत हो सकती है। नंबर दो, खूबसूरत घना और लंबा बाल। शास्त्रों के अनुसार जिस महिला का बाल अगर कमर से नीचे जाता है तो यह भी शुभ लक्षण नहीं होता। ऐसी महिला नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित कर सकती है। जिस महिला के कमर से नीचे घने और लंबे बाल होते हैं तो उन्हें कई सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। वहीं पुरुष भी ऐसी महिला पर आकर्षित होते हैं और अगर ज्योतिष शास्त्र की बात करें तो कमर से नीचे बाल होना आपको बर्बाद कर सकता है, इसीलिए कमर से नीचे बाल नहीं होना चाहिए। नंबर तीन, महिलाओं में बड़े बड़े कूल्हे होना। अगर हम समाज की बात करें तो किसी भी महिला के बड़े बड़े कूल्हे होना भी अच्छा नहीं होता। बड़े कूल्हों वाली महिला भले ही मन से पवित्र हो, लेकिन सामने वाला व्यक्ति आपको गलत नजरिए से देख सकता है और समाज भी ऐसी महिला को सही ढंग से नहीं देखता। इसलिए हर महिला के कूल्हे सीमित मात्रा में ही होने चाहिए, ना ज्यादा बड़े और ना ही छोटे। हालांकि कई महिलाएं जानबूझकर अपने कूल्हों को बड़ा करती हैं, लेकिन बाद में उन्हें बहुत पछतावा होता है। आप ऐसी गलती कभी भी ना करें। नंबर चार, ज्यादा खूबसूरती। किसी भी महिला का खूबसूरत होना लाजमी है। दुनिया में हर महिला ईश्वर से यह कामना करती है कि काश मैं भी खूबसूरत होती। लेकिन क्या आप जानते हैं, महिला का हद से ज्यादा खूबसूरत होना भी अच्छा नहीं माना जाता। महिला की खूबसूरती और उसका चलन सैकड़ों गांव बर्बाद कर सकता है और यह वारदात हो भी चुकी है। इसलिए महिलाओं का ज्यादा खूबसूरत होना भी खतरनाक माना जाता है। इतिहास गवाह है, महिला की खूबसूरती के कारण ही कई युद्ध हुए हैं।